हाई एब्रीवन वेल्कम बैक टू माई चैनल तो कैसे आप सब आई होप आपसे बच्चे होंगे तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे टॉप फाइब बेस्ट अपकमिंग बैक्स इन इंडिया इन ट्वेटी ट्वेटी सो अगर आपको इन बैक्स के बारे में सब कुछ ज इस बाइक की एक्सपेक्टेड लॉंच है फेस्टिबल सीजन के अंदर मींस यह बाइक ऑक्टूबर से नवेंबर तक इंडियान टुवेल मार्केट में लॉंच होगी तो अगर बात करें इस बाइक की एक्सपेक्टेड ओन रोड प्राइस के बारे में तो इस बाइक की ए गेरेट करेगा 18 PS की और मैक्सिमम टॉक प्रोड्यूस करेगा 15 न्यूटर मीटर का और इस बाइक में आपको 6-speed gearbox मिलेगी जैसा कि आप सबको पता है होंडा की इंजन रिफाइनमेंट काफी अच्छी होती है तो इस बाइक की इंजन रिफाइनमेंट काफी अच्छी होगी औ 140 प्लेस किलोमेटर पर आर की टॉप स्पीड देखने को मिलेगी और इस बाइक में आपको 35-40 km पे एल की इजली मिल जाएगी और इस बाइक में आपको सिंगल सीट मिलेगी जो की क्लियन और राइडर के लिए काफी कमफरिटेबल होगी अगर बात करें इस बाइक की इलेक से स्पेंशन के वारे में ता इसमें आपको अपसाइड डाउन फ्रेंट फॉक्स मिलेंगे और मोनोशॉक सस्पेंशन मिलेगा और इसमें आपको डूल चैनल EBS मिलेगा तो इस बाइक की ब्रेकिंग सिस्टम भी अच्छी है था अब हम मूव करते हैं फोर्थ नंबर पे ज विशन्हवंबर की बीच लाउंज होगी अगर बात करेंगी एक्सैक्टटट एक शोरुम ठरैस के बारे में तो इस बाइoren प्राइस होने वाली है 2020,000Ooh और इस बैक की एक्सपेटट लॉर्ण अठराइस होगी फेला 20,000 अगर बात करिए एजिंट्ड स्य बारे में तो इसमें आपको 312 cc का 4 stroke single cylinder fuel injected liquid cool BS6 compliant engine मिलेगा जो maximum power generate करेगा 34 dhp की और maximum talk produce करेगा 27 newton meter का और इस बाइक में आपको six speed gearbox मिलेगी और इस बाइक में आपको 170 km per hour की top speed मिलेगी और इसमें आपको 30 to 35 km के मालेज मिलेगी और इसमें आपको dual channel ABS मिलेगा और इस बाइक में आपको LED headlights मिलेंगी LED lights और इस बाइक में आपको LED indicators भी मिलेंगा TFT display वाला fully digital instrument console मिलेगा और इस बाइक में आपको riding modes भी मिलेंगे जो कि आपको RR 310 में भी मिलते हैं और इसमें आपको upside down front fox मिलेंगे और rear में monoshocks suspension मिलेगा अब मुव करते हैं थर्ड नंबर पर जो बाइक है उसकी तरफ तो थर्ड नंबर पर है royal infield meteor 350 इस बाइक की expected launch है August 2020 और ये बाइक Thunderbird 350X को replace करेगी और इस बाइक की expected एक showroom price होने वाली है 1,70,000 और इस बाइक expected onward price होगी 2,00,000 तो इस बाइक में आपको engine displacement मिलेगा 346 CC का 4-stroke single cylinder fuel injector BS6 compliant engine मिलेगा जो maximum power generate करेगा 19.1 BHP की और maximum product produce करेगा 28 Nm का और इस बाइक में आपको 5-speed gearbox मिलेगी और इस बाइक में आपको 120 km per hour की speed मिलेगी और इस बाइक में आपको 30-35 km इंपील की mileage मिलेगी और इसमें आपको heliogen headlights मिलेगी with round DRL और fully digital instrument console मिलेगा जिसमें basic information मिलेगी like gear indication और इस बाइक में आपको dual channel ABS मिलेगा और इस बाइक में आपको telescopic front fox मिलेगे और rear में spring type suspension मिलेगा और इस बाइक में आपको थोड़ी सी heating problem देखने को मिल सकती है क्योंकि इस इस बाइक में air pulled engine होगा सो जो सेकेंड नमबर पर बाइक है वो है पलसर RS 400 अगर बात करें इस बाइक की expected launch के बारे में तो यह बाइक 2020 के एंट तक launch होगी और इस बाइक एक शोरू प्राइस होगी 2,00,000 और इस बाइक की expected download price होगी 2,00,000 और इस बाइक की front और side look change होगी जै single cylinder 4 stroke fuel injected liquid cooled BS6 compliant engine मिलेगा जो maximum power generate करेगा 40 bhp की और maximum top produce करेगा 35 newton meter का और इस बाइक में आपको 6 speed transmission मिलेगी और इस बाइक में आपको 170 km per hour की top speed मिलेगी और इस बाइक में आपको 25 to 30 kmpl की mileage मिलेगी और इस बाइक में आपको dual channel ABS मिलेगा fully LED projector head lamps मिलेगे और LED detail lights मिलेगी और इस में आपको LED indicators भी मिलेगे और इस बाइक में आपको fully digital instrument console मिलेगा जो basic information शो करेगी और इस बाइक में आपको upside down front fox मिलेगे और rear में monoshock suspension मिलेगा जो फर्स नमबर पर बाइक है वो है Yama FZ25 BSA variant ये बाइक अभी तक launch नहीं हुई है और इस बाइक के expected launch है August 2020 और इस बाइक की expected action price होगी 1,42,000 और इस बाइक की expected download price होगी 1,70,000 अगर बात करें इस बाइक की engine displacement के बारे में तो इस बाइक में आपको 249 CC का single cylinder 4 stroke fuel injected oil cooled BS6 compliant engine इस बाइक करेगा 28 BHP की और maximum torque produce करेगा 20.1 newton meter का और इस बाइक में आपको 5 speed gearbox मिलेगी so maybe आपको इस बाइक को ride करते ताइम थोड़ी से vibration feel हो सकती है इस बाइक में आपको LED projector headlights मिलेंगी with DRL और इस बाइक में आपको LED tail lights मिलेंगी और halogen indicators मिलेंगे और इसमें आपको fully digital instrument console दे काफी comfortable होगी so यह थी top 5 best upcoming bikes in India in 2020 so I hope यह वीडियो आपको पसंद आए होगी तो अगर आपको इस वीडियो में खुछ भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को like कर देजेगा और चैनल को subscribe कर लिजेगा तो चलिए मिलते है नेक्स वीडियो में till then bye bye take care